ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। Supreme Court ने Light Motor Vehicle Licence धारकों को राहत दी है। इस लाइसेंस के धारक 7500 किलोग्राम से कम वजन के ट्रांसपोर्ट वाहन चला सकते हैं, यानी कार चलाने वाला कोई भी व्यक्ति रोड रोलर या ट्रैक्टर भी चला सकता है। इस खबर की डिटेल्स लेते हैं असीम मनचंदा से। तो असीम, आपसे जानना चाहेंगे Light Motor Vehicle Licence पर Supreme Court ने क्या फैसला सुनाया है?
अभी लाइट मोटर व्हीकल धारक के जो भी लाइसेंसेज है वो कमर्शियल वाहन नहीं चला सकते थे, उनको ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट से एक स्पेशल एंडोर्समेंट लेना पड़ता था और अगर उनके पास एंडोर्समेंट नहीं होता था तो बीमा कंपनियां उनको इंश्योरेंस देने में आनाकानी करती थी। तो इसको लेकर के Supreme Court में बहुत सारी याचिकाएं दायर की गई थी। Supreme Court की पांच जजों की संविधान पीठ ने इस पूरे मामले की सुनवाई की थी और आज संविधान पीठ ने अपना फैसला सुनाया। Supreme Court ने अपने दो साल 2017 के फैसले को बरकरार रखा। Supreme Court ने साफ कहा कि जो भी Light Motor Vehicle Licence धारक है वो 7500 किलो से कम किलोग्राम से कम जितने भी कमर्शियल या ट्रांसपोर्ट व्हीकल है उसको चला सकते हैं। Supreme Court ने यह भी कहा कि माना कि पिछले कई सालों में रोड दुर्घटनाओं में काफी बढ़ोतरी हुई है, लेकिन सरकार कोई भी ऐसा डाटा पेश नहीं कर पाई जिससे लगे कि जो लाइट मोटर व्हीकल धारकों को जो लाइसेंस दिया गया है उसकी वजह से ये दुर्घटनाएं हो रही हैं, दुर्घटनाएं और भी किन्हीं वजहों से हो रही है। तो Supreme Court ने साफ कर दिया कि जो भी जिन भी व्यक्ति जो भी कार चलाने का जिनके पास लाइसेंस है, LMV licence है, वो कमर्शियल वाहन या ट्रांसपोर्ट वाहन बशर्ते कि वो 7500 किलोग्राम से कम के हो उनको चला सकते हैं और इंश्योरेंस कंपनियां उनको इंश्योरेंस देने में किसी भी तरह की आनाकानी नहीं करेंगी।
शुक्रिया असीम इस पूरे अपडेट के लिए। स्कॉडा ने आज एसयूवी स्कॉडा काइलैक को लॉन्च कर दिया है। कुशाक और कॉडियक के बाद एक कंपनी की तीसरी एसयूवी कार है। नई कार में काइलैक का नाम कैलाश पर्वत के नाम पर रखा गया है। कंज्यूमर्स 2 दिसंबर से कार की बुकिंग शुरू करवा सकते हैं और जिनकी डिलीवरी जनवरी से मिलेगी। एसयूवी में एक लीटर पेट्रोल इंजन दिया गया है जिसका पावर है 115 बीएसपी। काइलैक में सेफ्टी का पूरा ध्यान रखा गया है। छह स्टैंडर्ड एयरबैग्स के साथ 35 एक्टिव और पैसिव सेफ्टी फीचर्स भी दिए गए हैं। इस एसयूवी का सीधा मुकाबला हुंडई की वेन्यू, टाटा की नेक्सा, किया की सोनेट और मारुति की ब्रेजा से होगा। और कीमत की बात करें तो इसकी कीमत है सात लाख नवासी हजार रुपए।